सुपर saturday को दो महामुकाबले हुए, जहां पहला मुकाबला नीदरलैंड्स और श्रीलंका के बीच में हुआ, जिसमें श्रीलंका की जीत हुई। वहीं दूसरा मुकाबला साउथ अफ्रीका और इंग्लैंड के बीच हुआ, जहां साउथ अफ्रीका ने यह मुकाबला दो सौ उनतीस रनों से जीत लिया। साउथ अफ्रीका के इस जीत के साथ ही points table में बड़ा उलटफेर देखने को मिला है। भारतीय टीम को भी साउथ अफ्रीका से नुकसान हुआ, तो वहीं पाकिस्तान के लिए सेमीफाइनल की राह जो है वो मुश्किल नजर आ रही है। तो आइए जानते हैं points table का क्या है हाल। मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में खेले गए मुकाबले में साउथ अफ्रीका ने इंग्लैंड को दो सौ उनतीस रनों से हरा दिया। इंग्लैंड ने पहले टॉस जीत के गेंदबाजी का फैसला किया था। साउथ अफ्रीका ने पहले बल्लेबाजी करते हुए तीन सौ निन्यानवे रन बोर्ड पर लगा दिए थे। जवाब में इंग्लैंड की टीम मात्र एक सौ सत्तर रनों पर ढेर हो गई। इस बड़ी जीत के साथ ही points table में साउथ अफ्रीका को बेहद फायदा हुआ है। साउथ अफ्रीका इस जीत के साथ ही छह पॉइंट्स के साथ points table में तीसरे पायदान पर पहुंच गई है। points table में South Africa net run rate जो है वो भारत से अच्छा हो चुका है, यानी अगर भारत कोई मुकाबला हारता है और अफ्रीका के बराबर अंक होते हैं तो points table में साउथ अफ्रीका टीम इंडिया से ऊपर होगी, क्योंकि नेट रन रेट बेहतर है उसका। इसके अलावा नीदरलैंड से जीत के बाद श्रीलंका आठवें नंबर पर है और इंग्लैंड आज का मैच हारने के बाद नौवें नंबर पर पहुंच गई है। इसके अलावा न्यूजीलैंड और भारत चारों मैच में जीत के साथ points table पर पहले और दूसरे स्थान पर है। आपको बता दें कि points table की टॉप दो टीमों का आमना सामना बाईस अक्टूबर को होने वाला है। भारत और न्यूजीलैंड की टीमें आईसीसी वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस के इक्कीसवें मुकाबले में रविवार को आमने सामने होंगी। ये मैच हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में खेला जाएगा। दोनों टीमें इस वर्ल्ड कप में शानदार प्रदर्शन भी कर रही हैं। न्यूजीलैंड का मैच भारत के लिए इस वर्ल्ड कप की सबसे बड़ी चुनौती है, लेकिन अफगानिस्तान ने बता दिया है कि टीम इंडिया अपने जाल में न्यूजीलैंड को कैसे फंसा सकती है। भारत आखिरी बार वनडे वर्ल्ड कप में न्यूजीलैंड से साल दो हज़ार तीन में जीता था। इसके बाद भारत कभी भी न्यूजीलैंड से नहीं जीत पाया है। भारत को पिछले वर्ल्ड कप में न्यूजीलैंड ने सेमीफाइनल में हराकर बाहर किया था। Bharat I C C world cup championship दो हज़ार इक्कीस के फाइनल में भी न्यूजीलैंड से हार गया था, इसीलिए न्यूजीलैंड भारत के लिए बहुत बड़ा सिरदर्द है। कल के मुकाबले में कौन किस पर भारी होगा, कमेंट बॉक्स पर अपना रिएक्शन जरूर शेयर करें। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें। अगर आप ये वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ फेसबुक या फिर इंस्टाग्राम पर ये वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को फॉलो जरूर कर लें ताकि एक भी खबर मिस ना होने पाए।